आप देख रहे हैं TNB.
Bollywood actress Shilpa Shetty के पति और businessman Raj Kundra को सोमवार रात को क्राइम ब्रांच ने गिरफ्तार कर लिया। क्राइम ब्रांच ने काफी घंटों तक उनसे पूछताछ की, जिसके बाद उनकी गिरफ्तारी हुई। Raj Kundra को क्राइम ब्रांच ने अश्लील फिल्में बनाने और कुछ ऐप के जरिए प्रकाशित करने के मामले में गिरफ्तार किया। क्राइम ब्रांच ने फरवरी 2021 में Mumbai में अश्लील फिल्म बनाने और उन्हें कुछ ऐप्स पर दिखाने का मामला दर्ज किया था। उसने आगे बताया कि इस मामले में शुक्रवार को Raj Kundra को गिरफ्तार किया गया है, क्योंकि वो इसके मुख्य साजिशकर्ता है। इसको लेकर क्राइम ब्रांच ने कहा कि हमारे पास पर्याप्त सबूत है। तो आइए विस्तार में जान लेते हैं कि आखिर ये पूरा मामला है क्या। दरअसल कुछ वक्त पहले ही वेब सीरीज के नाम पर अश्लील फिल्में बनाने के रैकेट का खुलासा हुआ था, जिसमें गहना वशिष्ठ का नाम आया था। इस मामले में Mumbai क्राइम ब्रांच के प्रॉपर्टी सेल की पुलिस ने गुजरात के सूरत से तनवीर हाशमी नाम के एक 40 साल की उम्र के शख्स को गिरफ्तार किया था। तनवीर हाशमी ने पूछताछ में बताया कि वो कैसे फिल्मों को अलग-अलग वीडियो ऐप्स पर डाउनलोड करने का काम किया करता था। इस मामले में उमेश कामत को भी गिरफ्तार किया गया था। वहीं उमेश कामत Raj Kundra की कंपनी में मैनेजिंग डायरेक्टर है। उस वक्त ही खबरों में आया था कि वेब सीरीज के नाम पर पॉर्न सीरीज बनाने का ये रैकेट Mumbai और गुजरात से लेकर देश विदेश तक फैला हुआ है। सोमवार को शिल्पा के पति राज को क्राइम ब्रांच की तरफ से तलब किया गया था। वैसे ये पहली बार नहीं है जब हंगामा टू एक्ट्रेस के पति विवादों से घिरे हैं। राज इससे पहले भी कई बार विवादों में घिर चुके हैं। इससे पहले मॉडल और अभिनेत्री पूनम पांडे ने Raj Kundra और उनके सहयोगी के खिलाफ बॉम्बे हाई कोर्ट में शिकायत दर्ज की थी। पूनम ने आरोप लगाया था कि Raj Kundra की कंपनी ने उनकी तस्वीरों का गलत इस्तेमाल किया है। हालांकि Raj Kundra ने इस मामले में अपने ऊपर लगे आरोपों को खारिज करते हुए कहा था कि उनका इससे कोई लेना देना नहीं है। उन्होंने ये भी कहा था कि जिस कंपनी पर अश्लील वीडियो बनाने का आरोप लगा है वह उन्होंने छोड़ दी है। ऐसे में ये वक्त के साथ ही पता चलेगा कि इस मामले को लेकर आगे क्या-क्या खुलासा होता है। तब तक के लिए देश और दुनिया से जुड़ी अपडेट्स के लिए TNB के साथ बने रहें।
हमारे नए अपडेट्स पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पर क्लिक करें। साथ ही आप हमारे वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें।